बिल्कुल खड़ा और तेज कांटा लगा है, सबसे तेज कांटा इस काली डोर में लगा हुआ है।
सिर्फ उनके लिए है जिनकी खींच तेज है।
जी। जी।
अगर आप ये सोचिए कि इसको आप हल्के खींच वाले लड़ाएं नहीं लड़ा पाएंगे इसको, उनके लिए फिर ये दोनों ही ठीक है माल, जो जिनकी खींच कम है।
तो देखिए अजय भाई, खिलाड़ी जो होते हैं यही फ़ायदा होता है और मैं हर बार कहता हूँ एक अच्छे खिलाड़ी से जुड़िए आप लोग। तो बहुत बारीक की बात बता रहे हैं आपको कि अगर बहुत तेज़ खींच है तो तेज़ कांटे की डोर लीजिए।
तो ये ये नहला कहीं नहीं गया। <laughs> नहला कहीं नहीं गया, अगर तेज खींचे तो नहला कहीं नहीं गया।
<laughs>
ये
और अगर थोड़ी सी खींच उतनी तेज़ नहीं है तो इस तरह के ढर्रे चूना करिए जो थोड़ा सा इस तरह से होते हैं, मीडियम ढर्रे होते हैं, तो बहुत अच्छा।
मीडियम डर रहे हो। हाँ जी
Hello friends, welcome back to my YouTube channel VM Lucknow kites और मैं हूं राजेश और एक बार फिर हम लोग कृष्णा काइट सेंटर पे आ चुके हैं। अजय भाई से मुलाकात होगी। अजय भैया नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी।
और बताइए आप।
ये सुन रहे हैं काफ़ी कुछ नया है आपके पास।
हाँ जी, अब आते ही रहेगा, नया कस्टमर जुड़े हैं।
Adarsh public inter college Ashiyana Lucknow और उसी के ठीक सामने। तो अनबॉक्स कर दिया अजय भाई ने है, क्या क्या निकलेगा अभी आपको पता चलेगा। फास्ट वीडियो चलेगा इसलिए आज समय नहीं ख़राब होगा आपका।
हाँ जी, ये देखिए मंजोली और साइज देखिए मंजोली की।
Majholi,
हाँ जी, और डिज़ाइनदार मंजोली,
बढ़िया पतंग से शुरुआत की अजय भाई ने, Majholi है और ये इसको क्या कहते हैं, डुग्गा, पुच्छल, पुच्छल डुग्गा है।
पुच्छल डुग्गा बोल, पुच्छल पुच्छल डुग्गा पूछ वाले, कोई भी मतलब अलग अलग तरीके से नाम है इनके।
<laughs> बहुत बढ़िया पतंग लग रही, खूबसूरत डिजाइनिंग भी है, घुटाई है और और डुग्गा है, मतलब डोंगा कहते हैं, डुग्गा कहते हैं, कुछ बहुत बढ़िया है।
ये
तो डिज़ाइन देखिए, प्राइस पता चलेगा अजय भाई? तो अभी आपको प्राइस पता चलने वाला है, अजय भाई इसका बताएंगे, लेकिन साइज़ बता रहे हैं अजय भाई के देखिए अद्धी का लगभग साइज़ है और ये सब बढ़िया बढ़िया डिज़ाइनों में सब पुच्छल वाली पतंगे हैं क्या?
साइज देखिए। हाँ, और भी है
तो पुच्छल का मतलब ये है कि पत्ता नहीं है, लेकिन बिल्कुल अद्धी लग रही है Majholi आप कह रहे हैं, ये तो बात बिल्कुल सही है। आप बढ़िया बढ़िया डिज़ाइन देखिए Majholi के, और अभी जब डिज़ाइन दिखा देंगे तो अजय भाई प्राइस भी बताएंगे इन रंगीन पतंगों का कि क्या प्राइस है।
बड़े पर में भी।
फिलहाल ये देखिए एक और नया डिज़ाइन, क्या बात है अजय भाई, कहाँ से लाए हैं बढ़िया स्टॉक ये। Majholi के लवर्स जो हैं जितने भी हैं वो कृष्णा काइट सेंटर से जुड़ जाएं अजय भाई से, और आपको बढ़िया Majholi मिलने वाली है इस बार। और हवा और जैसा धूप गर्मी बढ़ रही है तो छतों से जो है शौक हो रहा है, और इस समय ये बेहतरीन विकल्प है आप लोगों के लिए छतों के लिए।
तो जब तक अजय भाई सारा अनबॉक्स कर रहे हैं, देखिए काफ़ी अच्छा फर्मा है, काफ़ी बड़ी पतंग है, इसको चील काट की अद्धी कह सकते हैं।
चील काट में। ये हाँ ये चील काट पूरा।
और ये पुच्छल देखिए कितने सारे इसके।
हम्म।
तो अजय भाई आप डिज़ाइन निकालते रहिए, दिखाते रहिए, बड़ी Majholi कहेंगे इसको।
जी।
ये देखिए सब नए नए डिज़ाइन आ रहे हैं। तो अब ये जब तक आप डिज़ाइन भी दिखाते रहिए, बताइए कितने की कोई लेना चाहेगा, कितने की मिलेगी किसी को?
दस रुपये पीस।
दस रुपये प्राइस बहुत ही रीजनेबल है, क्योंकि Majholi जैसी कमानी नहीं है।
हाँ जी।
कमानी और ठड्डा देखिए वो भी फैंसी लगा हुआ है और साथ में डिज़ाइनिंग की गई है, पुच्छल रखी गई है, बड़ी पतंग है। प्लेन इसमें भी जो है ये फ़िलहाल सारा स्टॉक Majholi का है। दस रुपये प्राइस है कृष्णा काइट सेंटर Lucknow आशियाना में। और लगभग कितनी पतंगे होंगी अजय भाई? कितनी बताई?
पाँच सौ पतंगे।
पाँच सौ।
जी।
पाँच सौ पतंग का स्टॉक है Majholi का और सब दस रुपए में।
हाँ जी। अब चील काट में अद्धी।
तो चलिए Majholi के बाद जो है अद्धी पे आ जाते हैं।
डिज़ाइन देखिए।
और ये भी वैसी ही चील काट में है।
हाँ ये अद्धी है ये।
अलग अलग डिज़ाइन दिखाइए एक एक करके। ये नीचे वाला भी दिखाइए। ये सब अद्धी।
ये सब अद्धी है ये।
तो चलिए इधर ही रखते जाइए, इसी पे <clears throat> रख दिए इसी के ऊपर। तो लगातार देखिए डिज़ाइन बदलते जा रहे हैं, अलग अलग डिज़ाइन में एक ही डिज़ाइन नहीं है इसका। ये आप देखिए बढ़िया बढ़िया खूबसूरत है। और ये भी थोड़ा चील काट फर्मा है।
हाँ जी, चील काट है, प्योर चील काट है।
और <clears throat> जी चील काट इसी को कहते जी जी, जो ये साइड से जो है, हाँ।
चील काट इसी को कहते हैं। जो कर्व, जो कर्व पूरा आ रखा है ये इसके अंदर, ये चील काट इसी को कहते हैं, ये जो कर्व आ रखा है इसके अंदर।
तो चील घाट का मतलब ये हल्का सा जो अंदर की तरफ कट रहता है, अद्धी का पतंग है और सारी फैंसी पतंगे हैं। रख दी, कहीं भी रख दिया जाए भाई, काफ़ी स्टॉक हो गया है लगभग, यानी एक पाँच सौ ये भी पतंगे हैं, यानी पाँच सौ अद्धी, पाँच सौ Majholi, एक हज़ार पतंग का स्टॉक है ये रंगीन।
हाँ जी, पाँच सौ ये पतंग है, अलग अलग डिज़ाइन में है। हाँ जी, ये सब इस यही है।
चलिए तो अब हम ऐसे दिखा देते हैं बॉक्स के अंदर।
ये देखिए, सब अलग अलग डिज़ाइन है।
ये देखिए बढ़िया, सारे अलग अलग डिज़ाइन है। ठीक है अजय भाई, तो ये देखिए और बढ़िया डिज़ाइन है।
ये देखिए।
तो इसके लिए आप लोग अजय भाई से जुड़िएगा, और भी कोई डिज़ाइन होगा तो अजय भाई व्हाट्सअप से आपको बता देंगे।
जी जी,
और जो लोग लोकल के हों वो आ जाएं यहाँ पे कृष्णा काइट सेंटर पे। ये नंबर यहीं पे देखिए डिस्प्ले हो रहा है अजय भाई का, दोनों नंबर हैं ये। तो ये सारा स्टॉक मिल जाएगा किसी को।
सब मिल जाएगा।
अद्धी का प्राइस नहीं बताया आपने।
वैसे चौदह रुपये रखा है, मगर तेरह सौ रुपये सैकड़ा पड़ जाएगा ये।
अगर कोई सौ लेगा, सौ पतंग लेंगे तो तेरह सौ रुपये में मिल जाएगी, और सिंगल पतंग लेंगे अगर आप तो चौदह रुपये में मिलेगी जी।
हाँ जी, तेरह सौ रुपये सैकड़ा। कमानी ठड्डे सब फैंसी लगे हुए, फैंसी लगे हुए सब ये।
और लोकल बाहर पहुंचवा देंगे किसी को।
हाँ जी, आराम से। बाहर तो जाते रहते, पूरे भारत में जाता है माल तो।
मेरा काम है बताना अजय भाई, क्योंकि कुछ लोग पहली बार जुड़ते हैं और जो लोग पुराने हैं वो सब जानते हैं कि आपका काम जो है लगातार बाहर जा रहा है।
जी जी।
मगर सबसे बढ़िया मुझे अभी इसके अंदर अद्धी भी आने वाली है और पोनी भी आने वाली है कुछ छल में।
जी। अद्धी से मतलब जो चील काटना हो।
हाँ जी, चील काट भी, पूरा चील काट। इसके बाद ये चील काट इसमें जो है आपके पूंछ वाली, इसमें पूंछ वाली, हाँ जी, पूंछ वाली आने वाली है।
चील काट तो ये आई हुई है। अच्छा अच्छा इसमें अच्छा पूंछ में पूंछ में अद्धी भी मिलेगी। चलिए तो आएगी तो मैं मेरे चैनल पे मिलेगा आपको। जुड़ जाइएगा अजय भाई से, जो लोकल के लोग हैं वो पहुंच के यहाँ पे डिज़ाइन देख सकते हैं और पतंग भी चेक कर सकते हैं।
अद्धी पोनी सब मिल जाएगी।
बेहतरीन Majholi और बहुत ही खूबसूरत रंगीन पतंगों में अद्धी में। और अभी बात ख़त्म नहीं होगी, सब कुछ नया स्टॉक दिखाऊंगा। ये देखिए जितना पुराना इसकी बात ही नहीं की जाएगी जो कुछ यहाँ लगा है। तो चलिए अजय भाई हम लोग अगले इस बात पे चलते हैं, और क्या नया आया है आपके पास?
ये नाजिम के, नाजिम के पोने अजंता पर, इसमें आपको कलर और पटेदार भी आ गया मेरे पास इसका बहुत।
तो जी थोड़ा सा और दूर कर दिए पतंग उधर जरा सा, जी यहाँ पे बस।
अजंता 4.7।
अजंता 4.7 पे फरमा देखिए नाजिम की पतंग है, पूमा वाले।
हाँ जी,
अच्छा ओके, पूमा की स्टैंपिंग है नाजिम की, ये देखिए जी। और अजंता के पौने, तो पहले Majholi दिखाई, फिर आपने चील काट में ही अद्धी दिखाई, और Majholi क्या, वो डुग्गा मझोली।
अजंता के अद्धी दिखाई, डुग्गा मझोली, मगर वो Majholi नहीं कह सकते उसको, अद्धी का।
हाँ वो अद्धी का स्टाइल है, लेकिन फिलहाल डुग्गा मझोली के नाम से।
हाँ जी, हाँ जी,
और इसके बाद ये पौना, ये अजंता पे है, कितने का मिलेगा जय भाई?
कौन अजंता पे। अब ये बड़ी मुश्किल से उन्होंने मेरे को दिया है बनाकर, तीस रुपये प्राइस में मैंने रखा है, मार्केट में बत्तीस रुपये है इसका अजंता पर, क्योंकि जो
तो प्राइस आप लोग देख लीजिएगा, तीस रुपए में मिल जाएगा। अजंता का पौना है और नाजिम काइट मेकर है, बहुत बढ़िया।
नाजिम का है
और काला ही मिलेगा।
नहीं, काला भी मिलेगा इसके अंदर, पटेदार भी है इसके अंदर, पटेदार है और पत्ते का कलर भी चेंज है इसके अंदर।
अच्छा, काला और पट्टीदार दोनों हैं। तो फिलहाल अंदर अभी रखे हुए हैं तो मैं सब नहीं निकाल रहा हूँ, अगली पतंग पे पहले देखेंगे। और कुछ और भी स्पेशल आर्टिकल हैं, लेकिन अभी पहले आपको जो रेगुलर बिकते रहते हैं उनकी बात हो रही है।
हाँ जी है, अभी दिखा देते हैं। इसके बाद जी ये जी के मेरठ के,
जी के मेरठ,
इसके बारे में तो पहले ही है बिल्कुल, ये मान के चलिए।
और लगातार स्टॉक आ रहा है अजय भाई के पास। ये सब नया स्टॉक,
हाँ जी, सब नया स्टॉक है और इसमें भी पटेदार वगैरह, मांगदार और तोखा इसमें सब मिल जाएगा, मगर बॉक्स इस अंदर रखा हुआ है ना इस वजह से, क्योंकि ज़्यादा टाइम लग जाता है।
ये जो जी जी, लेकिन ये अजंता पे नहीं है, ये है खटीमा पे जी के मेरठ की पतंगे, पौने हैं।
हाँ ये खटीमा पे, खटीमा प्राइस। जी जी जी, हाँ पौने हैं सर, अट्ठाईस रुपये में।
कितने का मिलेगा? अट्ठाईस रुपए का है। जी के मेरठ में जाना हो तो आपको मिल जाएगा। और नाजिम मुरादाबाद के जो थे वो तीस रुपए, अजंता फोर पॉइंट सेवन, अजीम मुरादाबाद।
जी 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 जी। अब
तो अब देखिए कुछ, अब आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ स्पेशल आती रहेंगी पतंगे। पहले पतंग दिखाता हूँ और फिर मैं आपको एक बार रिपीट किए देता हूँ, इस समय काफ़ी बड़ा स्टॉक है अजय भाई के पास। मुरादाबाद हो, मेरठ हो, लखनऊ हो, मुंबई हो, गोरखपुर हो, कई जगह की पतंगे मंगा रहे हैं। और सुना है कानपुर की भी पतंगे आ रही हैं आपके पास।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
बहुत दूर दूर से लोग मेकर जुड़ रहे हैं अजय भाई से। और ये सब लंबे फर्मे के पौने
ये पूरा स्टॉक रखा हुआ है, लंबे फर्मे के हैं और पत्ते के कलर सब चेंज है।
और पत्ते के कलर बदलते रहेंगे।
ये देखिए गुलाबी पत्ते हैं,
तो ये सारा बढ़िया खूबसूरत वहीं पे दिखा दी ऊपर करके, बस ये देखिए बहुत ही बढ़िया फर्मा और अच्छा पौना, अजीम मुरादाबाद।
अजीम मुरादाबाद।
तो अजय भाई पौने अच्छे हैं सब और बढ़िया पतंगे हैं। ये बताइए कि अगर किसी को चाहिए होगी तो क्या प्राइस है इसका?
मार्केट में ट्राई करिए और उससे कम रेंज में लीजिए, क्योंकि मैं स्टॉक रोकना नहीं चाहता हूँ।
जी
मैं चाहता हूँ कि स्टॉक आए तुरंत निकल जाए।
एक्चुअली देखिए मैं बिना प्राइस के कोई भी वीडियो नहीं डालना चाहता हूँ, तो मैं चाहता हूँ हर चीज़ का प्राइस क्लियर हो।
प्राइस मार्केट में पहले पूछ लीजिए, और मैं सिर्फ एक रुपये लूँगा इसके अंदर, क्योंकि मैं कोई भी स्टॉक रोकना नहीं चाहता हूँ।
जी
मैं चाहता हूँ कि मेरे से जो लोग जुड़े हैं, आपके आपसे जो लोग जुड़े हैं, शौक पूरा करे, और कमा तो मैं धीरे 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 लूँगा ही उनसे, क्योंकि लोग जुड़ेंगे।
बहुत बढ़िया। <laughs> ये बढ़िया बात कहते हैं, मुझे खुशी होती है कि अजय भाई ऑनेस्टी से अपनी बात कहते हैं कि मैं कमा लूंगा। फिलहाल मार्केट से कहने का जिस रेट में मिल रही हो अजीम मुरादाबाद के पौने,
एक रुपये कम, एक रुपये कमाऊंगा सिर्फ इसके अंदर, आपको दे दूंगा पता
उससे कम प्राइस पे मिल जाएगा। केवल आपको जो रेट आया उसमें एक रुपया जोड़ के आपको पतंग दे देंगे अजय।
खटी में फाइव के जी।
पतंग की हमें कमानी काफ़ी पसंद आ रही है। कमानी आप देखिए और डिज़ाइनिंग में काम किया गया है, चील काट का स्टाइल है, पौना है ये, वो
और चाल वाली पतंग है, कर्व देखिए इसका कितना खूबसूरत कर्व दिया है।
बिल्कुल पता चल रहा है अजय भाई। और वहीं पे पतंग घुमाइए जहां पे दिखा रहे थे आप ऐसे, ये बढ़िया फर्मे की खूबसूरत पतंग लग रही है। फिलहाल ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि ये कहाँ की पतंग है।
मेकर का नाम नहीं बताऊंगा, इसलिए नहीं बताऊंगा कि कई बार ऐसा होता है कि लोग जब उनसे जुड़ते हैं तो वो अपने रेट बढ़ा देते हैं।
जी।
अभी ये पतंग की खूबसूरती देखिए और पतंग की फिनिशिंग
तो रेट ना बढ़े तो पहले हम ये जानते हैं कि इसका रेट क्या है अजय भाई।
सिर्फ बाईस रुपये।
बाईस रुपए का देखिए पौना है, फिलहाल बहुत खूबसूरत है। और आप लोग ले जाइएगा अगर अजय भाई से कृष्णा काइट सेंटर से, तो मैं चाहूँगा कि कमेंट बॉक्स में आइएगा, उड़ाइएगा पतंग और रिस्पॉन्स बताइएगा अजय भाई को और हमको भी कि कैसी पतंग का बाईस रुपए में मिलेगा।
फिर बताइए, फिर बताइएगा। ये ऐसी, हाँ जी, ऐसी ही पतंगे लाना चाहूँगा मैं, क्योंकि इतनी खूबसूरत फिनिशिंग, इतने कमाने ठड्डे, फैंसी वगैरह, इतना खूबसूरत काम हो रखा है इसमें।
जी जी लचीली पतंग है, खींच पा खींच तान के हिसाब से बनी गई खिलाड़ियों के लिए, चाल वाली पतंगे हैं।
और तो लचीली पतंग है, चाल वाली पतंगे जी।
और जैसे आजकल सुबह मॉर्निंग की पतंगबाजी हो रही है छतों से, तो उसके लिए ये जो छोटे पेचों के लिए अच्छी पतंग है फिलहाल।
बहुत बेहतरीन पतंग है ये, बहुत बेहतरीन।
तो चलिए अजय भाई, बाईस रुपये बताया आपने, ए, काली मिलेगी, काला ही सारा स्टॉक आया है।
बाईस रुपये रेट में। हाँ जी हाँ जी
और जब आप लोग बताएंगे कि आपको पतंग पसंद आई है तो और स्टॉक मंगाया जाएगा।
जी जी जी। इसीलिए मैंने अभी माल असल में ये कम बनाता है, कुछ और भी काम करता है वो, तो मैंने उसकी फिनिशिंग देखी और पतंग की खूबसूरती देखी, पतंग उड़ाई, चाल इसकी इतनी बेहतरीन है कि आप इशारे पे इसको कहीं भी घुमा सकते हो, आप इसको इशारे पर। तो इस वजह से उसने मेरे को माल दिया है। अगर माल निकलेगा इसका तो फिर और स्टॉक धीरे धीरे मिलेगा, मगर ज़्यादा नहीं मिल पाएगा क्योंकि वो लड़का कुछ और भी काम करता है इसके अलावा पतंग उड़ाने के अलावा।
तो चलिए फिलहाल थोड़ा थोड़ा स्टॉक आता रहेगा। अगर आप लोग रिस्पांस देंगे अजय भाई को, जितने भी खिलाड़ी जुड़े हैं अजय भाई से, कि अगर आप लोग बताएंगे, बताया ज़रूर करिए जो भी सामान ले जाइए। मैं हर बार आपको कहता हूं, चाहे आप मेरे चैनल पे आके कमेंट करके बताइए, अजय भाई को बताइए, चाहे पतंग हो या डोर हो, अच्छी लड़ रही है तो भी बताइए। और जी
एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, देखिए कुछ हर व्यक्ति परफेक्ट नहीं होता है, संपूर्ण तरीके से कोई भी फिट नहीं होता है, कुछ कमियां होती है। जैसे अब मैं तो इस मामले में नया हूँ, मान के चलिए कोई ज़्यादा दिन तो हुआ नहीं, आठ नौ महीने हुए दुकान खोले हुए। अगर मेरे रेट में या मेरे माल में कुछ कमी आती तो मुझसे कहिए, और आपकी कृपा से, भगवान की दुआ, भगवान की कृपा से अभी तक तो ऐसा कोई शिकायत आई नहीं है इसके अंदर। पर फिर भी मैं चाहता हूँ कि अगर कुछ कमी आती है तो आप उस कमी को मुझे बताइए ताकि मैं उस कमी को पूरा कर सकूँ। मैं
तो देखिए, जो बात मैं कहने जा रहा था, मेरी बात को ही रोक के अजय भाई ने अपनी बात जो कही है, बहुत अच्छी बात कह रहे हैं। जब आप लोग बताएंगे कोई भी सामान ले जाने के बारे में तो उसमें सुधार किया जाएगा। डोर जो है मेकर बनाता है, कोई शॉप वाला नहीं बनाता है। अगर अच्छी लड़ रही है तो बताइए, ख़राब लड़ रही है तो बताइए, तो मेकर से कहा जाएगा
मेकर से कहा जाएगा, क्योंकि उनको भैया हम पैसे देते हैं, सौ पचास रुपये, सौ डेढ़ सौ रुपये मिलने होते हैं, उसके पीछे बदनामी तो मैं सहूंगा नहीं।
जी।
और सबसे मेन चीज़ है कि अगर आप शिकायत करते हैं कोई डोर सही नहीं लड़ रही है तो उस मेकर से फिर माल नहीं मंगाया जाएगा, क्योंकि मैं ये ये नहीं चाहता कि मेरी दुकान की बदनामी हो। मैं डोर वो रखूँगा जो अच्छी चल रही होगी डोर, और माल जिसमें बढ़िया लगा होगा, माल अच्छा लगा होगा, एक नंबर का माल लगा होगा।
तो चलिए, हम लोग ये बात बहुत बढ़िया अजय भाई कह रहे हैं कि आप लोग बताया ज़रूर करिए, तो वही डोरें जो अच्छी लड़ेंगी वही मंगाई जाएंगी। फिलहाल पिछली बार हमारे साथ कुछ खिलाड़ी जुड़ गए थे यहाँ के ही, आशियाना के, और उन्होंने हमको बताया था किसी डोर के बारे में। अजय भाई से पूछेंगे कौन सी डोर थी वो।
वो तो वाली डोर थी, वो सारी बिक गई वो तो, और ऑर्डर भी आए, मगर जो अभी इसने ये कल ही माल आया है आपकी, मगर उन्होंने थोड़ा डार्क कर दिया है कलर ये।
जी। फिलहाल पिछली बार से अलग कलर है, लेकिन ये भी कलर बहुत ही खूबसूरत है और।
किसकी डोर है ये अजय भाई?
ये सलीम बेग की है।
सलीम बेग।
और चरखे भी देखिए अब के मैंने थोड़े अच्छे लगवा दिए हैं, एल्युमिनियम के वो चक्के लगा दिए मैंने।
हाँ बिल्कुल सही है। और ये देखिए मोटा रखा गया है पहिया भी तो।
एल्म ये देख,
और अब आती है जो अहम बात सबसे, वो ज़्यादा ना खोलिएगा नहीं तो फिर।
ये देखिए लदी हुई डोर है पूरी,
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये जो इनका पैटर्न है थोड़ा लदा हुआ डोर कही जाएगी, क्योंकि देखिए मसाला जो है काफ़ी ऊंचे आपके हाथ में छुएगा।
बिल्कुल गर्मी के हिसाब से।
तो ये जो टेम्पर कम रखा है, ये आप लदी हुई देखिए डोरों का कुछ मतलब ये मत निकालिएगा कि जो छल्ले बन रहे हैं तो टेम्पर टेम्पर कम है डोर का।
और टेम्पर कम करा गया है, टेम्पर कम है।
टेम्पर का कम का मतलब डोर लचीली है, डोर में ऐसा नहीं कि बिल्कुल खड़ी कर देंगे तो खड़ी रहेगी, लेकिन जो खींच के खिलाड़ी हैं उनके हिसाब से ढर्रा रखा गया है इसका।
हाँ जी, हाँ जी, सलीम बेग का।
सलीम बेग। और भी कलर हैं, कितने की पड़ेगी अजय भाई?
हाँ जी, बाईस सौ रुपये की है। इसमें रेंज जो स्टार्ट थी इसकी पहले 2000 से स्टार्ट थी, तो माल थोड़ा बढ़िया लगाया है इसने, काम अच्छा करा है तो उसके रेट भी बढ़ गए हैं।
जी। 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 जी।
तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि सबसे अलग चीज़ ला के दूँ मैं कस्टमर्स को।
तो 2000 वाली चरखी भी है आपके पास?
2000 वाली चरखी हाँ जी है।
तो देखिए अजय भाई ने जो है दोनों बातें क्लियर की हैं आपको। आप कहीं 2000 की मिल रही है तो ये मत सोचिएगा कि कृष्णा काइट सेंटर पे बाईस सौ रुपये की मिल रही है,
ये देखिए क्या बेहतरीन है डोर, देखिए
और ये है 2000 रुपये की, वही डोर है सलीम बेग की।
दो हज़ार रुपये। हाँ जी, सलीम बेग की।
आप देखिए एक डोर ये मेरे हाथ में है और एक डोर ये मेरे अभी आपने छुआई थी तो इसका मैंने ढर्रा देखा था।
हाँ जी,
अब मैं आपको बता रहा हूँ कि अब दोनों डोरें जब साथ में हैं तो अगर आप लोग खींच के खिलाड़ी हैं और बहुत मज़ा आने वाला है इस डोर में, तो जो खींच के पेवर खिलाड़ी हो तो मैं यही कहूँगा कि आप यही डोर लीजिए, ये भी ढर्रा बहुत शानदार है।
है बहुत शानदार है
और इसका ढर्रा लदी भी ज़रूर है, लेकिन थोड़ा सा दोनों डोरों का अंतर समझिए क्या रखा गया है। आज मैं आपको थोड़ा सा डीप में बता रहा हूँ दो डोरों के बारे में। एक ही मेकर है और ये है 2000 की, ये है 2200 की।
जी।
तो ये सिर्फ ऐसा ढर्रा है जो थोड़ा दूर ले जाने पे भी बढ़िया काम करेगा। ये इसका ढर्रे में ये एक फ़र्क देखा गया है।
जी जी।
और डोर का जो इन्होंने हिसाब रखा है बहुत शार्प है, बहुत अच्छी डोर है। बस दोनों का अंतर यही है कि इसको आप ज़्यादा दूर ले जा सकते हैं तो ये डोर और बढ़िया काम करेगी।
हाँ जी।
बाकी दोनों डोरें खींच के हिसाब से बनाई गई हैं और बहुत ही अच्छा काम है। इतनी दूर कोई जाता नहीं आजकल, तो मैं तो यही कहूँगा कि मैं मुझे लेना हो तो मैं यही डोर पसंद करता, 2000 वाली मुझे बहुत बढ़िया लग रही है अजय भाई, बहुत अच्छा डर रहा है।
<laughs> जी जी जी।
सलीम बेग
हाँ जी, सलीम बेग। इसमें एक कलर और भी है इसका, ब्लैक,
2000 में।
दो हज़ार।
तो देखिए 2000 का भी स्टॉक मिलता है आपके पास, 2000 वाला दोनों मिल जाएंगे।
हाँ जी, मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट।
आपकी चॉइस है कि आपको 2000 में जाना है या 2200 में जाना है। जब ज़्यादा दूर जाना हो तो आप 2200 वाला ले लिए, और ज़्यादा दूर नहीं जाना हो तो आप लोग यही 2000 का बंडल ले लिए। बिल्कुल बढ़िया ढर्रे हैं डोर के।
ये लीजिए, माल देखिए पूरा लबालब भरा हुआ है इसके।
माल भी भर रहे हैं, डोर में काम भी अच्छा कर रहे हैं, तो ऐसे ही मेकर की ज़रूरत रहती है जो आजकल मेहनत करे और बहुत तेज़ रख रहे हैं भाई।
ये देख।
देखिए, ये देखिए, इससे भी तेज़ कांटा है इस डोर में, बहुत तेज़ कांटा है इसका।
हाँ जी,
तो इधर रखिए अजय भाई ज़रा इसको भी। अगर आप कांटा पूछेंगे तो मैं यही कहूँगा सबसे तेज़ कांटा आया है अभी तक इस, इसमें। इसको तो आप तेज़ दबा के एक बार अजय भाई इसको दबा के ज़रा ऐसे करके देखिए ज़रा डोर को,
बहुत तेज काटा है <laughs> अरे बहुत तेज काटा है।
देखिए कैसा कैसा कांटा है।
अंकल पाँच वाली पतंग है।